दोस्तों Career Adda channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम धर्म और आप देख रहे हो मेरा चैनल Career Adda. जो फर्स्ट टाइम चैनल पे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। आज की video में हम कमाल के टॉपिक पे बात करेंगे। जो लोग गेट और ईएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Unacademy Plus और आइकॉनिक Subscription लेकर के आया है। तो मैं आपको डिफरेंस बताता हूं कि प्लस Subscription और आइकॉनिक Subscription में है क्या। प्लस Subscription में आपको Top एजुकेटर के द्वारा कोर्स होंगे और live classes हो गए, रेगुलर doubt clearing session होगा, रेगुलर क्विज होगा और आपकी परफॉर्मेंस को ट्रैक किया जाएगा। और उसके अलावा अगर हम बात करें कि Unacademy जो अपना आइकॉनिक Subscription लॉन्च किया उसमें Study Planner and bi weekly reviews, dedicated doubt clearance होगा, पर्सनली टेस्ट, Personalized Test होगा, Study Booster Sessions होगा, Study Material दिया, दिया जाएगा। इसके अलावा Unacademy के जो और टेस्ट होते हैं, free test series और special classes, उसमें भी आपको हर 14 days पे जो भी होते हैं उसमें इनरोल किया जाएगा। तो जिन लोगों को लेना है Unacademy का प्लस या आइकॉनिक Subscription, डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया उस पर जाके, और मेरा जो कोड है अगर Career Adda यूज करते हो तो आपको 10% का एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा। दूसरा यह है कि Unacademy अपना combat टेस्ट करवा रहा है, तो जो लोग combat टेस्ट ये जो Unacademy का होता है बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है। मैं बता दूं कि फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट है और जो लोग गेट ईएससी की तैयारी कर रहे हैं वो, वो उन लोगों के लिए टेस्ट बहुत ही हेल्पफुल साबित हो सकता है। और इन इसमें electrical, electronics, mechanical, civil, computer science और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ब्रांचों के लिए। तो सारा लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप लोग क्लिक करके इनरोल कर लें और जो मेरा कोड है Career Adda उसको यूज करना ना भूलें। इस video में हम कमाल के टॉपिक पे बात करेंगे कि b.tech के बाद apprentice करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि सर ये बताइए कि b.tech के बाद apprentice करें या ना करें। देखो, अगर b.tech के बाद आपको apprentice करना है ना, तो मेरे हिसाब से अगर आपको apprentice मिलती है तो ऑब्वियसली आपको करना चाहिए, लेकिन वो राइट प्लेस होना बहुत जरूरी है apprentice के लिए। b.tech के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए तो b.tech ऑब्वियसली 4 साल आप करते हो, माइंडसेट चेंज होता है, लोगों का ये होता है कि नहीं जॉब चाहिए जॉब चाहिए, लेकिन पैटर्न चेंज हो रहा है इंडस्ट्री का और पैटर्न में बहुत सारी चीजें अपग्रेड हो रही हैं। और पैटर्न में आप एक चीज बता, मैं बता दूं आप लोगों को, जैसे कि जो लोग b.tech कर रहे हैं या b.tech करने जा रहे हैं वो ये माइंडसेट में रख ले कि 1 ईयर का इंटर्नशिप उनके लिए मैंडेटरी होने वाला है और बहुत जल्द ये होगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने भी अनाउंसमेंट कर दिया कि ऑब्वियसली 1 ईयर का इंटर्नशिप होना चाहिए। और मेरे हिसाब से कहीं बुरा नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जो प्लेसमेंट नहीं दे पाते, बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो बाहर आके जॉब नहीं ले पाते हैं, तो apprentice उनके लिए बहुत बड़ा ब्रह्मास्त्र साबित हो सकता है और बहुत ही आगे उनके करियर को लेके जा सकता है। Apprentice की अगर हम बात करें तो अगर आप एनटीपीसी, बीएचईएल, गेल और इंडियन ऑयल ऐसी जगहों से करते हो, डीआरडीओ से करते हो, रेलवे से करते हो, ऐसी जगहों पे आपको एंटी, Apprentice में पेड भी होता है, इसमें नाइन थाउजेंड या टेन थाउजेंड, किसी में पंद्रह हज़ार, इस तरह से पेड होती हैं। तो ऑब्वियसली अगर इन जगहों पे Apprentice करने के लिए आपको मौका मिले तो आप इस मौके को छोड़िएगा मत, क्योंकि इन सब जगहों पे Apprentice नेक्स्ट लेवल को होती है और हमेशा आपको जॉब में हेल्प होती है। जैसे एग्जांपल मैं देता हूँ, डीआरडीओ में आपने Apprentice किया और डीआरडीओ में Apprentice करने के बाद अगर डीआरडीओ में अगर आप जॉब के लिए अप्लाई करते हो और बाय the way आप रिटर्न क्रैक करते हो और सेलेक्ट होते हो ना, प्रोबेबिलिटी 99% होती है कि डीआरडीओ के इंटरव्यू में से आप बाहर नहीं हो सकते हो, क्योंकि डीआरडीओ को पता है कि आपने Apprentice किया हुआ, आपको पता है चीजें, तो ऑब्वियसली फर्स्ट प्रायोरिटी आ जाती है आपको वहां पे और कुछ छूट भी मिलता है तो उसका भी बेनिफिट मिल सकता है। तो ऑब्वियसली b.tech के बाद अगर आपको अच्छी जगहों पे Apprentice का ऑप्शन मिले तो आप कर सकते हो। प्राइवेट इंडस्ट्री में बहुत सारे Apprentice के ऑप्शन मिलते हैं, बहुत सारी ट्रेनिंग होती है, प्राइवेट कंपनियां भी लेके जाती हैं तो ऑब्वियसली ट्रेनिंग कराती हैं, चाहे वो टाटा हो, मारुति सुजुकी हो, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में कोई भी कंपनी हो, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में हो, चाहे गूगल हो, चाहे फेसबुक हो, चाहे ट्विटर हो, कोई भी कंपनी हो, जब आपको हायर करती है तो ऑब्वियसली आपको ट्रेनिंग जरूर कराती है। तो मेरे हिसाब से b.Tech के बाद Apprentice करना ऑब्वियसली बहुत अच्छा है, अगर आपको मिलता है तो। नहीं मिलता है तो कहीं ना कहीं आपको ट्रेनिंग जरूर करना पड़ेगा, क्योंकि इंडस्ट्री वर्क कल्चर एक अलग चीज है, जो हम पढ़ते हैं वो अलग चीज है। तो ट्रेनिंग होना बहुत जरूरी है, ये माइंडसेट में बैठा लें आप लोग आज से ही कि b.Tech के बाद Apprentice जरूर करें अगर कहीं मिलता है तो। बस इस video में इतना ही। होप गाइस video आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और Career Adda channel जो है वो टेलीग्राम पे भी आ गया है, आप लोग जाइए और टेलीग्राम पे Career Adda channel को ज्वाइन करिए और उसका फायदा उठाइए, ताकि आपको इस तरह से करियर से रिलेटेड वीडियोज मिलती रहे जो आपके करियर को नेक्स्ट लेवल पे बूस्ट कर सकता है। Thank you, जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।